नमस्कार, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 12 नवंबर के द हिंदू समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का समाचार विश्लेषण। आज के विषयों पर चर्चा करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना आप सभी के लिए है। आप सभी को ध्यान में रखना है कि हमारे द्वारा IAS 2023 के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए आपके लिए मुफ्त all India prelims mock test का आयोजन किया जा रहा है और यह जो टेस्ट है वह 13 नवंबर को होगा। आपको टाइमिंग याद रखना है, टाइमिंग है साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह। आपको यह भी ध्यान में रखना है कि यह जो मॉक टेस्ट है वह हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में आयोजित किया जाएगा और आप इस टेस्ट को ऑनलाइन माध्यम से और हमारे ऑफलाइन सेंटर में भी दे सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट को ऑनलाइन माध्यम से देना चाहते हैं तो इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगर आप इस टेस्ट को हमारे ऑफलाइन सेंटर में देना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक फॉर्म फिल करना होगा, जिसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो इन सभी महत्वपूर्ण बातों को आप लोग ध्यान में रखेंगे, जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण है। आइए अब आज के समाचारों पर चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 8 पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एडिटोरियल आया, जो कि हायर एजुकेशन के ऑटोनॉमी जुड़ा हुआ है और ये टॉपिक समान अध्ययन 2 शिक्षा जुड़ा हुआ है और यहाँ पर जो हायर एजुकेशन है उसमें ऑटोनॉमी पर लेकर के चर्चा किया गया है, जो कि काफी महत्वपूर्ण मुद्दा है। यहाँ पर आपको ये बताया गया है कि जब हम विश्व में देखते हैं कि टॉप जो यूनिवर्सिटीज हैं, टॉप जो कॉलेजेस हैं, उसमें भारत के विश्वविद्यालय कहाँ पर खड़े हैं, तो आपको देखने को मिलेगा कि जब भी इस तरह की कोई रैंकिंग बनाई जाती है उच्च शिक्षण संस्थानों की, तो टॉप 100 में भारत का कोई भी विश्वविद्यालय शामिल नहीं होता है। और यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि जो ताजा रैंकिंग आई है और वो रैंकिंग है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग, और इस रैंकिंग में भी आपको देखने को मिलेगा कि भारत की तरफ से आईआईएससी बेंगलोर को जो है 155वां स्थान दिया गया है, यानी कि वो भी जो है 100 रैंक के बाहर है, यानी कि अंडर 100 में भारत का कोई भी विश्वविद्यालय शामिल नहीं है। हालांकि आईआईएससी बेंगलोर ने जो है 2022 के मुकाबले अपने रैंकिंग को जरूर सुधार किया है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि दुनिया के टॉप 100 विश्वविद्यालय में भारत का एक भी विश्वविद्यालय नहीं है।
यहां पर आप इस रैंकिंग को देख सकते हैं, जो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग आई है उसमें जो भारत के अन्य विश्वविद्यालय शामिल हैं उसमें आईआईटी बॉम्बे, जिसको कि एक सौ बहत्तरवां स्थान दिया गया है, आईआईटी दिल्ली जिसे कि एक सौ चौहत्तरवां स्थान दिया गया है। उसके बाद आईआईटी मद्रास, कानपुर, खड़गपुर, रुड़की और गुवाहाटी का स्थान आता है, लेकिन वो 200 के पार हैं। तो इसको आप लोग जरूर ध्यान में रखेंगे। और अगर हम क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग में जो टॉप के विश्वविद्यालय हैं उनको देखते हैं तो इनमें आपको देखने को मिलेगा कि जो सबसे पहले नंबर पर है वो है एमआईटी, जो कि यूनाइटेड स्टेट का है। इसके बाद जो है दूसरे नंबर पर यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज है यूके का। उसके बाद से तीसरे स्थान पर फिर से स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है जो कि यूएस का ही है। आप देख सकते हैं कि जो टॉप सिक्स यूनिवर्सिटीज हैं इस रैंकिंग में, उनमें से जो अधिकतर हैं वो यूएस के हैं और इसके बाद यूनाइटेड किंगडम के जो यूनिवर्सिटीज हैं उनको यहाँ पर स्थान दिया गया है। और आपको देखने को मिलेगा कि जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं उनमें स्वायत्तता एक बहुत बड़ा रोल अदा करता है, जिससे ये जो यूनिवर्सिटीज हैं वो शिक्षा को लेकर के, फैकल्टी को लेकर के खुद से निर्णय ले पाते हैं और जिसके कारण इस तरह की रैंकिंग में इन्हें अच्छा स्थान मिलता है। तो यहां पर इस रैंकिंग के बहाने ये बताने का प्रयास किया गया है कि दुनिया के जितने भी शीर्ष विश्वविद्यालय हैं वहां पर उन्हें ऑटोनॉमी दी गई है, यानी कि कितने शिक्षकों को उन्हें भर्ती करना है उसको लेकर के वो अपना डिसीजन ले सकते हैं, रिसर्च पर कितना पैसा खर्च करना है इस पर वो अपना डिसीजन ले सकते हैं। लेकिन अगर हम भारतीय विश्वविद्यालयों की बात करें तो यहाँ पर इस तरह की ऑटोनॉमी नहीं दी गई है। हम चर्चा कर रहे थे क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग की। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि जब हम इस रैंकिंग की बात करते हैं तो यहाँ पर कुछ मानदंड रखे गए हैं जिसके आधार पर दुनिया के विश्वविद्यालयों को यहाँ पर रैंकिंग दी जाती है। अगर हम उन आधारों की बात करें तो यहाँ पर कुल छह ऐसे मापदंड हैं जिन्हें अलग-अलग वेटेज दिया गया है और जिसके आधार पर इन सभी विश्वविद्यालयों को रैंकिंग दी जाती है। आपको ध्यान में रखना है कि वो जो मानदंड है उसमें जो पहला मानदंड है वो है एकेडमिक रेपुटेशन, जिसे कि 40% का वेटेज दिया गया है, यानी कि जो अकादमिक प्रतिष्ठा है उसे यहाँ पर सबसे ज्यादा वेटेज दिया जाता है। इसको आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान में रखना है। उसके अलावा जो दूसरा यहाँ पर मापदंड है वो है एम्प्लॉयर रेपुटेशन, यानी कि नियोक्ता प्रतिष्ठा, उसका वेटेज है 10%। जो तीसरा मानदंड है वो है फैकल्टी स्टूडेंट रेशियो, जिसे कि यहाँ पर 20% का वेटेज दिया गया है। उसी तरीके से जो अगला यहाँ पर मानदंड है वो है साइटेशन पर फैकल्टी, यानी कि उत्कृष्टता प्रति संकाय, जिससे कि 20% का वेटेज है। और यहाँ पर जो साइटेशन पर फैकल्टी है वो ये बताता है कि किस तरीके से यूनिवर्सिटी जो है वह रिसर्च को बढ़ावा दे रहा है। इस तरीके से यहाँ पर जो पांचवा और छठा मानदंड है वो है इंटरनेशनल स्टूडेंट रेशियो और छठा है आपका इंटरनेशनल स्टाफ रेशियो, जिसे कि 5-5% का वेटेज दिया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मानदंड हैं वो काफी महत्वपूर्ण मानदंड हैं, जिसके आधार पर जो है विश्वविद्यालयों को यहाँ पर रैंकिंग दी जाती है। और कहीं ना कहीं भारत के जो विश्वविद्यालय हैं वे इन मानदंडों पर पीछे रह जाते हैं, जिसके कारण इस तरह के जितनी भी महत्वपूर्ण रैंकिंग होती है उच्च शिक्षा के स्तर पर, वहां पर भारत के बहुत ही कम कॉलेज और विश्वविद्यालय अपना नाम बना पाते हैं। तो इन सभी बातों को आपको ध्यान में रखना है। जैसा कि मैंने कहा कि जब हम दुनिया के बेहतरीन विश्वविद्यालयों को देखते हैं जिन्हें कि इन तरह की रैंकिंग में नंबर वन या फिर ऊंचा स्थान दिया जाता है, तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि इन विश्वविद्यालयों को अकादमिक, प्रशासनिक और वित्तीय स्वायत्तता प्रदान की जाती है। और यहां पर यह कहा जाता है कि अगर आपको शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा करना है तो यहां पर आपको अपने विश्वविद्यालयों को स्वायत्तता देना ही होगा। और भारतीय विश्वविद्यालयों में इस तरह की स्वायत्तता नामात्र की है, जिसके कारण जितने भी महत्वपूर्ण रैंकिंग होती है एजुकेशन को लेकर के, उसमें भारतीय संस्थान जो है पीछे रह जाते हैं। चाहे आप टाइम्स हायर एजुकेशन की बात करो, जिसमें कि दुनिया के शीर्ष 400 संस्थानों में भारत का केवल एक संस्थान शामिल था। आप सभी को ध्यान में रखना है कि जिन संस्थानों को यहां पर क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग में भी स्थान मिला है, उनमें से अधिकतर वैसे संस्थान हैं जिन्हें कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत स्वायत्तता दी जाती है, चाहे वो फैकल्टी को लेकर के हो, अपने पाठ्यक्रम को लेकर के हो। और इसीलिए आपको देखने को मिलेगा कि आईआईएससी बेंगलोर और आईआईटी जैसे संस्थान जो हैं यहाँ पर अपना स्थान बनाने में सफल हो पाते हैं। लेकिन जो और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज हैं वो जो है इसमें काफी पीछे रह जाती हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इन्हें जो अनुदान है वह यूजीसी के द्वारा दिया जाता है और यहाँ पर जो अनुदान दिया जाता है यूजीसी के द्वारा, उसको लेकर के काफी सख्त नियम बनाए गए हैं। इस तरीके से एआईसीटीई का जो दिशा निर्देश है उनका भी पालन विश्वविद्यालयों को करना पड़ता है, जिससे भी जो है उनके कामकाज को लेकर के काफी कठिनाइयां प्रदान होती है। छोटी-छोटी बातों में, जैसे किसी फैकल्टी को भर्ती करना है, छात्र के प्रवेश को लेकर के निर्णय लेना है या फिर डिग्री प्रदान करना है, इसमें भी जो है यहाँ पर इन विश्वविद्यालयों को स्वायत्तता नहीं होती है, जिसके कारण ये हमेशा जो है रैंकिंग में पीछे रह जाते हैं। इसका मतलब ये है, यहाँ पर लेखक ने समझाने का प्रयास किया है कि अगर हम अपने विश्वविद्यालयों को, उच्च शिक्षण संस्थानों को अच्छा करते हुए देखना चाहते हैं तो उन्हें हमें इन मामलों में स्वायत्तता प्रदान करनी चाहिए। यहां पर लेखक के द्वारा यह कहा गया है कि हाल के वर्षों में देखा गया है कि सरकार भी जो है इस तरह की बातों से सहमत है। अगर हम शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति की बात करें या फिर जो आयोग और समितियां बनाई गई हैं उस शिक्षा को लेकर के, उन्होंने भी शिक्षा में स्वायत्तता की आवश्यकता पर बल दिया है। तो जैसा कि मैंने कहा कि जो भी ऐसे शिक्षण संस्थान जिन्हें अच्छी रैंकिंग मिलती है, जो कि भारत के हैं, अगर हम उनके बारे में भी देखें तो वे जो है आमतौर पर स्वशासित हैं। उनको जो एड मिलता है, जो पैसे मिलते हैं, वे जो है उसका इस्तेमाल अपने तरीके से करते हैं। और ये जो है यूजीसी और एआईसीटी के नियामक दायरे से बाहर हैं। तो इसका मतलब है कि अगर हम अन्य विश्वविद्यालयों को भी स्वायत्तता प्रदान करते हैं कि वह अपने तरीके से फैकल्टी चुन सकते हैं, पाठ्यक्रम चुन सकते हैं, तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि उनकी रैंकिंग भी आगे चल करके सुधरी है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें यहां पर कही गई हैं शिक्षा को लेकर के, खास करके उच्च शिक्षा को लेकर के, कि यहां पर हमारे जो कॉलेजेस टॉप रैंकिंग में नहीं आ पाते हैं उसका एक बहुत बड़ा कारण है उनकी ऑटोनॉमी। तो इस न्यूज को आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए एक और न्यूज पर हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 12 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है Moody's pares India growth outlook to 7% और ये टॉपिक समान अध्ययन 3 अर्थव्यवस्था जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर जो न्यूज है उसमें यह कहा गया है कि मूडीज के द्वारा, जो कि एक ग्लोबल रेटिंग एजेंसी है, उसने जो है भारत के जीडीपी का जो ग्रोथ रेट है उसमें जो है कुछ कमी किया है। तो यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि मूडीज के द्वारा जो भारत का जीडीपी है यानी कि सकल घरेलू उत्पाद है, उसके विकास का जो अनुमान है उसे घटा करके अब 7% कर दिया है। और यहां पर मूडीज का यह कहना है कि जिस तरीके से वैश्विक मंदी के आसार दिख रहे हैं उसकी वजह से भारत की जो आर्थिक प्रगति है वो धीमी पड़ सकती है और इसीलिए मूडीज के द्वारा इसे घटा करके 7% कर दिया गया है। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि आखिर क्या कारण जो है मूडीज के द्वारा बताया गया है। यहां पर मूडीज ने उच्च मुद्रास्फीति यानी कि जो इन्फ्लेशन है, जो महंगाई है, उसका चर्चा किया है। यहाँ पर जो उच्च ब्याज दरें हैं उसका चर्चा किया गया है मूडीज के द्वारा, और जो धीमी वैश्विक वृद्धि दर है उसका यहाँ पर चर्चा किया गया है। और इन तीनों को जो है कारण बता करके मूडीज ने भारत का जो जीडीपी ग्रोथ का अनुमान है उसे घटा करके 7% कर दिया है। इस तरीके से दुनिया की जो अन्य एजेंसियां हैं उन्होंने भी जो है भारत के आर्थिक विकास के अनुमानों को कम किया है। आपको ध्यान में रखना है कि विश्व बैंक के द्वारा भी इससे पहले जो भारत का जीडीपी ग्रोथ रेट है उसे घटा करके 6.5% कर दिया गया था। आईएमएफ के द्वारा भी इसे घटा करके 7.4% से 6.8% कर दिया गया। जो एडीबी है यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक है उसने भी जो है अपने अनुमानों में पहले जीडीपी का जो ग्रोथ रेट है वह 7.5% रखा था, लेकिन उसे घटा करके उसने भी 7% कर दिया है। इस तरीके से अगर हम स्टैंडर्ड एंड पुअर्स की बात करें तो उसने भी जो है भारत का जो जीडीपी ग्रोथ रेट है उसमें कमी की थी। और यहां पर आपको ध्यान रखना है कि आरबीआई ने खुद जो है इस वर्ष जो भारत के आर्थिक विकास की दर है वह 7% के आसपास रहने की उम्मीद जताई थी। तो यहां पर जो कारण है उन कारणों का हवाला देकर के जो अन्य रेटिंग एजेंसियां हैं उन्होंने भी भारत के जीडीपी ग्रोथ रेट का जो प्रोजेक्शन है उसमें कमी किया था। आपको ध्यान में रखना है कि अगर हम दुनिया के स्तर पर देखें तो यहां पर मूडीज का यह कहना है कि 2023 में जो जी ट्वेंटी की अर्थव्यवस्थाएं हैं यानी कि जो जी ट्वेंटी में शामिल देश हैं उनका जो अगर हम जीडीपी ग्रोथ रेट देखें यानी कि यहां पर जी ट्वेंटी की बात हो रही है, तो यहां पर अगर हम उनको मिलाकर के देखते हैं तो उनका जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वह 1.3% तक कम रह सकता है, जो कि इसके पिछले अनुमान यानी कि 2.1% से काफी कम है। तो यहां पर पूरी दुनिया को लेकर के मूडीज का यह कहना है कि पूरी दुनिया की जो अर्थव्यवस्थाएं हैं वह मंदी का शिकार हो रही हैं, जिसका असर जो है भारत पर भी पड़ रहा है। आप देख सकते हैं यहां पर जो मूडीज के द्वारा कहा गया कि भारत में जो महंगाई की दर है वह लगातार जो है छह फीसदी से ऊपर बनी हुई है और कहीं ना कहीं इसका असर जो है डिमांड पर पड़ रहा है और इसके वजह से भी भारत का जो आर्थिक प्रगति का उम्मीद है उसे यहां पर कम किया गया है। तो कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं यहां पर जिसको कि आपको ध्यान में रखना है। आइए एक और न्यूज पर हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 5 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है in a win win Punjab to supply paddy straw to fodder shortage hit Kerala. और ये टॉपिक समान अध्ययन 3 पर्यावरण से जुड़ा हुआ है, प्रश्न जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पंजाब में पराली जलाने की समस्या है वो काफी बढ़ती जा रही है, जिसके कारण दिल्ली में आपको देखने को मिलेगा कि वहां का जो हवा है वो काफी जहरीला हो गया था।
अब यहाँ पर इसके समाधान को लेकर के काफी सारे सुझाव दिए गए हैं, सरकार इसका उपयोग भी कर रही है। लेकिन यहाँ पर जो न्यूज आया उसमें यह कहा गया है कि पंजाब जो है वह केरला को पराली की सप्लाई करेगा। क्यों करेगा, आपको ध्यान में रखना है कि केरला में जो है, जो वहां का डेयरी सेक्टर है वो काफी उन्नत है, विकसित है। कहा जाता है कि पंजाब के बाद केरला दूसरे स्थान पर है डेयरी सेक्टर को लेकर के, यानी कि केरला में जो डेयरी सेक्टर है वो काफी अच्छा काम कर रहा है, काफी उसमें जो है संभावनाएं हैं। लेकिन यहां पर जो केरल है वहां पर जो मवेशियों खिलाने के लिए चारा है उसकी काफी कमी है। वहां पर जो डेयरी सेक्टर है वो तो अच्छा कर रहा है, लेकिन जो मवेशी जिनसे कि दूध की सप्लाई होती है उनके चारे का शॉर्टेज का समस्या जो है केरला में बहुत ही बड़ा हो चुका है। और इसी को देखते हुए यहां पर केरल और पंजाब के द्वारा यह फैसला किया गया है कि पंजाब जो है पराली को केरल को बेचेगा, यानी कि उसकी सप्लाई करेगा, जिससे कि केरल में मवेशियों खिलाने के लिए जो चारे की कमी है उसे यहां पर दूर किया जा सके। अब इससे दोनों को फायदा है, केरला को जो है मवेशियों खिलाने के लिए चारे की आवश्यकता है और पंजाब को जो है पराली जलाने की समस्या है उससे निजात पाना है। और यहां पर अगर पंजाब के किसान केरल को पराली की सप्लाई करते हैं तो यहां पर कहीं ना कहीं उनका जो इनकम है वो भी बढ़ेगा, उन्हें पराली को जलाने का जरूरत नहीं पड़ेगा, जिससे कि प्रदूषण भी कम फैलेगा। तो इसलिए यहां पर क्या कहा जा रहा है कि यह जो है विन विन सिचुएशन है। यहां पर केरला के लिए भी अच्छी बात है, जैसे मैंने कहा कि केरल में जो डेयरी सेक्टर है वो काफी फल फूल रहा है, उससे लाखों किसानों को जो है रोजगार मिलता है। लेकिन जो चारे की समस्या है वहां पर, उसके कारण जो है इन किसानों के सामने भी रोजगार की समस्या उत्पन्न हो सकती थी, जिसे कि यहां पर केरल ने जो है क्या किया है, पंजाब के साथ पराली की सप्लाई पर समझौता करके जो है दूर करने का प्रयास किया है। यहां पर आपको कुछ और इंपॉर्टेंट डेटा को भी ध्यान में रखना है। जैसे यहां पर कहा गया है कि जो इकोनॉमिक रिव्यू 2021 है उसमें यह कहा गया है कि केरल के द्वारा जो चारे का उत्पादन किया जाता है उससे केरल की जरूरत का मात्र 46% ही पूरा हो पाता है। और यहां पर यह कहा गया था कि अगर केरल को अपने जो चारे कमी है उसको दूर करना है, जो जरूरत है उसको पूरा करना है, तो उसे कहीं ना कहीं 13,000 हेक्टेयर भूमि पर जो है चारे की खेती करनी पड़ेगी, तब जाकर के जो है वो अपना जो जरूरत का चारा है वह उगा पाएगा। लेकिन यहां पर अगर हम देखें तो पंजाब में जो पराली है वो सरप्लस है, वो काफी ज्यादा है। अगर पंजाब से पराली केरल को सप्लाई किया जाता है तो केरल का भी फायदा होगा और पंजाब का ही फायदा होगा। तो इस तरह का जो न्यूज है वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आखिर क्या सोल्यूशन है पराली जलाने की समस्या का। तो वैसे राज्य जहां पर मवेशी ज्यादा हैं, दूध का प्रोडक्शन ज्यादा है, लेकिन चारे की कमी है, अगर हम उन राज्यों को पराली को सप्लाई करें पंजाब और हरियाणा से, तो कहीं ना कहीं किसानों का इनकम भी बढ़ेगा और जो पराली जलाने की समस्या है जिससे कि प्रदूषण फैलता है उसमें भी हम निजात पा सकेंगे, उसके उसमें भारी कमी आपको देखने को मिलेगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, इसको आप लोग जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 10 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है twin engine carrier based navy fighters by 2031-32 और ये टॉपिक है वो सामान्य अध्ययन 3 रक्षा से जुड़ा हुआ है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारा जो स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत है उसको जो है एविएशन ट्रायल के लिए तैयार किया जा रहा है और जब से इसके एविएशन ट्रायल की चर्चा हो रही है उसके बाद से टीईडीबीएफ है यानी कि twin engine carrier based navy fighters है उसको लेकर के भी चर्चाएं तेज हो गई हैं। आप सभी जानते हैं कि जो हमारे एयरक्राफ्ट कैरियर हैं वहां से संचालित होने वाले जो एयरक्राफ्ट हैं उनको बनाने को लेकर के भारत लगातार प्रयास कर रहा है और इसको लेकर के काफी टेस्ट भी हो रहे हैं। और यहां पर यह कहा गया है कि भारत का अपना जो twin engine carrier based navy fighter होगा वह जो है नेवी में 2031-32 तक शामिल कर लिया जाएगा। तो कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट यहां पर बातें टीईडीबीएफ को लेकर कही गई है, यानी कि twin engine deck based fighter को लेकर के कही गई है। आपको ध्यान में रखना है कि एडीए यानी कि एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी, उनके जो अधिकारी हैं उनका ये कहना है कि इस परियोजना को लेकर के 2023 के मध्य तक जो सुरक्षा पर कैबिनेट समिति है उससे मंजूरी मिल जाएगी और उसके बाद जो टीईडीबीएफ है उसे नौसेना में 2031-32 तक शामिल कर लिया जाएगा। अब यहां पर आपको यह भी ध्यान में रखना है कि चूंकि अभी यहां पर बहुत ही बड़ा गैप है, आईएनएस विक्रांत हो या फिर आईएनएस विक्रमादित्य हो, ये सभी के सभी जो है इससे पहले ही भारत को सर्विस देते रहेंगे। अब यहां पर जो ये गैप है कि 31-32 तक हमें अपना जो स्वदेशी डेक बेस्ड फाइटर है वो मिलेगा, तो इस बीच यहां पर कोशिश ये की जा रही है कि जो बोइंग के द्वारा एफ ए एटीन फाइटर बनाया जाता है या फिर जो डसॉल्ट एविएशन के द्वारा जो राफाल एम बनाया जाता है उसके बीच में से जो सुपीरियर एयरक्राफ्ट है उसे यहां पर चुन लिया जाए और फिर इन एयरक्राफ्ट के माध्यम से जो भारत के एग्जिस्टिंग एयरक्राफ्ट कैरियर हैं उनमें जो है इनको डिप्लॉय किया जाए। और 31-32 से हमारा जो अपना एयरक्राफ्ट है वो जो है नौसेना में शामिल कर लिया जाएगा। तो यहां पर जो गैप है उस गैप को देखते हुए भारत के द्वारा यह कोशिश की जा रही है कि या तो एफ ए एटीन या फिर रफाल एम दोनों में से जो सुपीरियर होगा उसे जो है नौसेना के बेड़े में शामिल कर लिया जाए। आपको यह भी ध्यान में रखना है कि जो टी ई डी बी एफ है उसे जो है मुख्यतः जो मिग 29 के है लड़ाकू विमान है जो कि अभी आई एन एस विक्रमादित्य से संचालित होते हैं, उनको जो है फेज आउट करने के लिए मुख्यतः बनाए जाने की योजना थी। और ये जो एयरक्राफ्ट होंगे वह दो इंजन वाले होंगे, मध्यम वजन वाले लड़ाकू विमान होंगे और इनका जो कुल वजन है वह 26 टन का होगा और इनके जो विंग है वह फोल्डिंग विंग होंगे। तो कुछ स्पेसिफिकेशन को लेकर के भी यहां पर बातें कही गई हैं। तो रक्षा के दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, खास करके जो टी ई डी बी एफ को लेकर के यहाँ पे चर्चा की गई है वो काफी इंपॉर्टेंट है और इसी को ध्यान रख करके आप इस न्यूज को जरूर पढ़ेंगे। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 10 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है altitude decides simians attitude to diet और ये टॉपिक समान अध्ययन 3 पर्यावरण और जैव विविधता से जुड़ा हुआ है। तो इस न्यूज में एक स्टडी को लेकर के चर्चा किया गया है और यह जो स्टडी है वह हिमालयन ग्रे लंगूर, जिसका जो साइंटिफिक नेम है वो आपको ध्यान में रखना है। हिमालयन ग्रे लंगूर का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है? सेमनोपिथेकस अजाक्स, जिसका अर्थ होता है कि पत्ती खाने वाला बंदर। अब यहां पर हिमालयन ग्रे लंगूर को लेकर के एक अध्ययन किया गया और कहा गया कि जो हिमालयन ग्रे लंगूर हैं उनके जो खाने की प्रवृत्ति है वो कहीं ना कहीं ऊंचाई से प्रभावित होती है और इसी को लेकर के यहां पर एक स्टडी किया गया है। यहां पर जो हिमालयन ग्रे लंगूर को लेकर के जो इंपॉर्टेंट बातें हैं इस न्यूज में वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे आपको ध्यान में रखना है कि हिमालयन ग्रे लंगूर का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है। आपको यह भी ध्यान में रखना है कि इसका जो स्टेटस है वो क्या है। यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि वैश्विक स्तर पर इसे एक लुप्त प्राय प्रजाति माना जाता है क्योंकि इसकी जो आबादी है वह 1500 से भी कम रह गई है। इसके अलावा इस न्यूज में हिमालयन ग्रे लंगूर को लेकर के एक और इंपॉर्टेंट जानकारी दी गई है। जैसे यहां पर यह कहा गया है कि हिमालयन ग्रे लंगूर को कभी सेमनोपिथेकस एंटलस की उप प्रजाति माना जाता था, जिसे कि आमतौर पर हनुमान लंगूर के रूप में जाना जाता है। लेकिन 2005 में जो है इसे जो है एक अलग प्रजाति के रूप में माना गया, स्वीकार किया गया और इसका नाम रखा गया हिमालयन ग्रे लंगूर और साइंटिफिक नेम इसका पड़ा सेमनोपिथेकस अजाक्स। तो यहां पर यह जानकारी दी गई है इस न्यूज में, उसको आपको जो है थोड़ा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देख लेना है, क्योंकि इस पर एक स्टडी आया है, इसके कारण इसके बारे में जो जानकारियां हैं कि उसका स्टेटस क्या है, उसका साइंटिफिक नेम क्या है, वह जो है आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसको आप जरूर ध्यान से पढ़ेंगे। इसके अलावा एक और न्यूज आया है जो कि हमारी अर्थव्यवस्था से जुड़ा हुआ है और ये न्यूज है कि सितंबर industrial output grows 3.1%, manufacturing stay weak. और ये टॉपिक सामान्य अध्ययन तीन अर्थव्यवस्था जुड़ा हुआ है। तो आपको ध्यान में रखना है कि जो ये न्यूज है उसमें ये कहा गया है कि जो भारत का इंडस्ट्रियल आउटपुट है सितंबर में, उसमें जो है 3.1% की बढ़ोतरी हुई है, जबकि इसके पहले के मंथ में जो है इसमें कमी देखने को मिला था। यहां पर यह कहा गया है कि जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है उसमें जो है काफी बढ़ोतरी देखने को मिली है, जबकि जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो अभी भी लैग कर रहा है, उसमें जो ग्रोथ आउटपुट है वो मात्र 1.8% है। यहां पर हालांकि कहा गया है कि माइनिंग में जो आउटपुट है उसमें जो है 4.6% की बढ़ोतरी हुई है। यहां पर यह भी कहा गया है कि सितंबर में जो आउटपुट है इंडस्ट्री का उसमें जो है 1.5% की बढ़ोतरी हुई है, अगर हम इसे कंपेयर करते हैं अगस्त से तो। हालांकि यहां पर यह भी कहा गया है कि इन्फ्लेशन के वजह से हमारे देश में जो कंजप्शन है, जो डिमांड है, वो काफी कम हुआ है और इसका असर जो है आउटपुट पर देखने को मिल रहा है। तो इससे जुड़ी जो इंपॉर्टेंट जानकारियां हैं उसको भी आप लोग जरूर ध्यान रखेंगे। कहीं ना कहीं पूरी दुनिया में जो मंदी की आहट है उसका पता जो है इस तरह के न्यूज से चल जाता है। आइए अब आज के विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। यहां पर क्वेश्चन नंबर वन है, भारत में शिक्षा प्रणाली के पुनर्गठन और पुनर्संरचना पर अपने विचार रखें। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह क्वेश्चन आपको बार-बार मेंस एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो यहां पर जब आप शिक्षा प्रणाली के पुनर्गठन की बात करेंगे तो वहां पर एग्जाम्पल के रूप में जो वैश्विक रैंकिंग है उच्च शिक्षा को लेकर के, आप उसकी चर्चा कर सकते हैं। और यहां पर आप ये समझा सकते हैं किस तरीके से अगर हम अपने विश्वविद्यालयों का पुनर्गठन, उन्हें जो है स्वायत्तता नहीं देंगे तो उनकी जो रैंकिंग है वो इसी तरीके से पीछे होती रहेगी, उच्च शिक्षा का जो स्तर है वो भारत में सुधर नहीं पाएगा। तो एग्जाम्पल के तौर पर जो है आप जो मैंने चर्चा की है, जो डेटा मैंने आपको दिया है, आप उसका उपयोग यहां पर कर सकते हैं।
आइए देख लेते हैं दूसरे क्वेश्चन को। दूसरा क्वेश्चन है, सहकारी संघवाद भारत में पराली जलाने की समस्या का समाधान हो सकता है, टिप्पणी करें। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पंजाब और केरल सरकार के बीच में जो है ये समझौता हुआ है कि पंजाब जो है केरल को पराली की सप्लाई करेगा, जिससे केरल में जो चारे की समस्या है उसका समाधान हो पाएगा और इससे दोनों को फायदा है। पंजाब के किसानों की कमाई भी हो पाएगी, प्रदूषण से भी यहां पर मुक्ति मिलेगा और यहां पर केरला को भी फायदा है कि उसका जो डेयरी इंडस्ट्री है जो काफी फलता फूलता है उसे और आगे बढ़ाने में इससे मदद मिलेगी, क्योंकि वहां पर चारे की कमी है जिसका जिससे कि किसान जो है काफी दुखी रहते हैं, वहां पर अधिक पैसा उनको देना पड़ता है चारे के लिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि अगर राज्यों के बीच में इस तरह के समझौते होते हैं तो कहीं ना कहीं बहुत सारी समस्याएं हैं देश के, वह सुलझ सकती है। और अगर हम पराली जलाने की समस्या की बात करें तो उसका समाधान हम इस तरह से भी निकाल सकते हैं कि जहां पर पराली ज्यादा होता है वहां से उन स्टेट में इसकी सप्लाई की जाए जहां पर चारे की समस्या है मवेशियों के लिए। तो इन्हीं सब बातों को आपको यहां पर बताना होगा कि किस तरीके से सहकारी संघवाद यानी कि राज्यों के बीच में जो एक सहयोग का वातावरण है वह पराली जलाने की समस्या का समाधान हो सकता है। तो आशा करता हूं कि आप सभी को आज का समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। सारे टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, इनको आप लोग एक बार जरूर रिवाइज करेंगे और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसको लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं समाचार विश्लेषण के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।